ब्रश। आज मेरे हाथ में आप सोच रहे होंगे कि कभी तो मेरे हाथ में किताब होती है, कभी मेरे हाथ में पेन होता है, लेकिन आज मेरे हाथ में ब्रश क्या कर रहा है? तो आज मैं आपको बताती हूँ कि इंग्लिश के अंदर बहुत सारे ऐसे वर्ड्स हैं जो हमें एक जैसे दिखाई देते हैं, लेकिन उनका बहुत अलग-अलग मीनिंग भी निकल जाता है। देखिए, मैं आज आपको ब्रश का बता रही हूँ। तो ब्रश नाउन फॉर्म अगर हम लेते हैं इसका, तो ये है केवल ब्रश, ठीक, या आप पेंट करने वाला बोल दीजिए, या फिर आप ये वाला ब्रश बोल दीजिए, या फिर आप हेयर जो कोम बोलते हैं ना, तो उसको आप ब्रश भी बोल सकते हैं, हेयर ब्रश, ठीक है। तो नाउन के रूप में मेरे पास एक ब्रश है, I have a brush, मैं ब्रश खरीदना चाहती हूँ, I want to buy a brush. दोनों सेंटेंस में जो ब्रश है इसका मतलब सिंपल ब्रश है नाउन के रूप में। अब देखिए वर्ब के रूप में ब्रश का क्या यूज़ होता है। ब्रश एक वर्ब भी है जिसका मतलब होता है क्रिया है ब्रश करना। करना के लिए do brush use कर लेते हैं बहुत सारे लोग, लेकिन वो गलत होगा, आपको केवल बोलना है ब्रश, ठीक। मैं ब्रश करता हूँ, आई ब्रश, या फिर आप कह सकते हैं आई ब्रश माई टीथ। अब देखिए अगर ब्रश के बाद अप लग जाता है, ब्रश अप, तो इसका मीनिंग क्या होगा? कुछ ब्रश को ऊपर करना है? बिल्कुल नहीं, एक फ्रेजल वर्ब हो जाएगी जिसका मीनिंग तो ब्रश से बिल्कुल भी नहीं है, ना ब्रश करना है। इसका मीनिंग होता है आप अपनी जो भी स्किल्स है, जो आपकी क्षमता है, उसमें और सुधार करना चाहते हैं। जैसे इंग्लिश की बात लीजिए, आपको इंग्लिश आती है लेकिन आप अपनी इंग्लिश को और सुधारना चाहते हैं, तो आप उसके लिए इम्प्रूव का यूज़ करते हैं, इन्हांस का यूज़ करते हैं, लेकिन आप एडवांस इंग्लिश में यूज़ करेंगे ब्रश अप का। ब्रश वर्ब है तो इसमें ईडी लगाकर इसकी सेकेंड थर्ड फॉर्म भी यूज़ की जा सकती है, आईएनजी भी लगा सकते हैं, ब्रशिंग अप हो जाएगा। सेंटेंस देखिए, मैं अपनी अंग्रेजी को सुधारना चाहता हूँ, I want to brush up my English, I want to brush up my English. अब याद कैसे रखेंगे कि ब्रश अप का ये मीनिंग होगा, तो इसके लिए एक ट्रिक यूज़ कर लीजिएगा। जैसे हम ब्रश थोड़ा सा ऊपर करके करते हैं ब्रश, तो हमारे दांत क्या हो जाते हैं, चमक जाते हैं, सुधर जाते हैं। ऐसे ही आपकी स्किल भी ब्रश अप करने से क्या होगी, सुधर जाएगी। तो I hope आप इसको अच्छे से लर्न कर पाएंगे और याद रख पाएंगे। आगे के वीडियो और देखने के लिए और ऐसे इंटरेस्टिंग वे से इंग्लिश को सीखने के लिए चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए और लाइक शेयर सब्सक्राइब करना भी बिल्कुल ना भूलें। Thank you so much.